Hello friends, welcome back to my channel Radha Madhav collection. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे राधे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम कान्हा जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं कान्हा जी को ये ड्रेस पहना कर दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पे कान्हा जी को ले लिया है। ऐसे हमें आगे की तरफ से चोली पहनानी है, पीछे से हम एक्स्ट्रा चोली को सेट कर लेंगे। फिर हमें आगे से ऐसे ले जाना है नैपी को और फिर चोली के ऊपर हम नैपी सेट करेंगे। फिर देखिए हमने ये टिप टैप बटन लगाया है, इसको हम ऐसे बंद कर लेंगे। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना और कान्हा जी को पहनाना भी बताया है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकेंगे। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight। साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए मैंने देखिए बचा हुआ रुमाल ले लिया है। आधा आधा रुमाल मैंने इसलिए लिया है क्योंकि एक रुमाल से हम कान्हा जी की दो पोशाक बनाते हैं। तो एक पोशाक मैंने ऑलरेडी बना ली है, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये एक ड्रेस मैंने आधे रुमाल का यूज़ करके बनाई थी, जिसकी वीडियो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दी है। तो अगर आप ये ड्रेस बनाना देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर और बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ आधे रुमाल का यूज करके Kanha Ji की पोशाक बनाना देख सकते हैं। अब ये जो बचा हुआ आधा रुमाल है, इससे भी हम कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसका मेजरमेंट आपको बता देती हूँ। इसकी देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल लंबाई है वो 10 इंच यानी कि 10 इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो 5 इंच यानी कि 5 इंच है। तो हमें क्या करना है, हम बीच में से ऐसे बराबर करते हुए फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद देखिए ये जो फोल्डेड वाली साइड है उधर की तरफ से हमें मेजर करना है और साढ़े तीन इंच यानी कि 3.5 इंच पे हमें मार्किंग करनी है। मार्किंग हमने कर ली है। अब ये जो हमने मार्किंग की है इसको हम यहाँ तिकोने में मिला देंगे। अब ये जो हमने मार्किंग की है ना तिरछे में, इसको हम कट करेंगे। आप चाहें तो स्केल से भी मेजर करते हुए मार्किंग कर सकते हैं। कट करने के बाद अब जब हम ओपन करेंगे तो देखिए इसका लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। नैपी की तरफ बन गया है ये। नीचे की तरफ से मैंने ये इंटरलॉक वाली साइड रखी है और दो तरफ से ये कटिंग वाली साइड है। बचा हुआ जो कपड़ा है इससे हम कान्हा जी के लिए चोली भी बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं नैपी तैयार कर लूंगी। इसको हम फोल्ड करके भी सिलाई लगा सकते हैं, पर फोल्ड करने की वजह से यहाँ से चौड़ाई कम हो जाएगी, जिसकी वजह से मैं इसमें लेस लगाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे ये व्हाइट कलर की थ्रेड लेस ले लिया। आप देख सकते हैं ये कितनी सुंदर लेस है और मार्केट में आपको बहुत इजीली मिल जाएगी। आप चाहें तो इसकी जगह पे कोई दूसरी लेस भी लगा सकते हैं। तो ये जो लेस है ना, इसको हम ये देखिए यहाँ से लगाना शुरू करेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक लगा लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से यहाँ तक लेस भी लगा लिया है और अब नैपी का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हमें इसको साइड में रखना है और कान्हा जी के लिए हम चोली बनाएंगे। तो चोली बनाने के लिए मैंने ये बचा हुआ कपड़ा ले लिया है। ऐसे हम इसको फोल्ड करेंगे इस तरीके से। आप अपने हिसाब से इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। मैं आपको मेजर करके दिखा देती हूँ। देखिए मैंने लगभग डेढ़ इंच की चौड़ाई रखी है। तो ये एक तरफ से इंटरलॉक वाली साइड है, इसको भी मैं कट कर देती हूँ जिससे कि एकदम बराबर हो चोली। और कट करने के बाद अब हम इसको फिर से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए ये देखिए डेढ़ इंच पे मैं कट कर रही हूँ। कट करने के बाद अब हमें सेंटर से भी इसको कट करके दो पीस में डिवाइड कर लेना है। कट करके मैंने देखिए इसको दो पीस में डिवाइड कर लिया है। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक तरफ से इंटरलॉक वाली साइड है तो इसको हम ऊपर की तरफ रखेंगे। अब हमें इन दोनों तरफ से इसको फोल्ड करके सिलाई लगानी है, तो हम सिर्फ एक बार फोल्ड करेंगे इस तरीके से पतला सा और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों तरफ से फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। अब जो लेस हमने नैपी में लगाई थी सेम वही लेस हम लेंगे और इसको दोनों किनारे से लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों ही पीसेस में लेस लगा लिया और इसका लुक बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब हम इसको इस तरीके से एक के ऊपर एक करते हुए रखेंगे और साथ ही साथ हमें नैपी ले लेनी है। नैपी को भी हम इसके ऊपर रखेंगे, बहुत ज़्यादा चढ़ा के हमें नहीं रखना है, इस तरीके से हम रखेंगे। और अब हमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है, जिससे कि तीनों ही पीसेस आपस में जॉइंट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, जॉइंट करने के बाद Kanha Ji ki dress का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हमें इसमें टिप टैप बटन लगाना है, तो मैंने यहाँ पे ये टिप टैप बटन ले लिया है और इसका एक पीस हम देखिए यहाँ पे लगाएंगे, जो दूसरा पीस है इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं या फिर आप इसमें डोरी भी लगा सकते हैं। एक तरीका और मैं आपको बताती हूँ। देखिए ऐसे आपको कान्हा जी को ले लेना है और इस तरीके से आप पहना के मेज़र कर लें। ये देखिए, अगर आगे की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है तो आप टिप टैप बटन, हुक या वेलक्रो लगा लें। और अगर आप कमर की चौड़ाई बढ़ाना चाहते हैं तो फिर आप इसमें डोरी भी लगा सकते हैं, क्योंकि डोरी हम एकदम कॉर्नर पे लगाएंगे तो कमर की चौड़ाई बढ़ जाएगी। टिप टैप बटन भी मैंने देखिए दोनों तरफ से लगा लिया है और अब कान्हा जी की बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है।